नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि यूएस गवर्नमेंट ने क्या किया है कि मेन्थॉल सिगरेट और फ्लेवर्ड सिगार पर बैन लगा दिया है। इन्होंने बैन लगाने का प्रस्ताव जारी किया है। खैर, ये मेन्थॉल सिगरेट और फ्लेवर्ड सिगार होती क्या है? कोई टेस्ट आता है क्या इसके अंदर? सिगरेट तो हमने सुना था सर, ये मेन्थॉल वाली क्या आ जाता है? कोई अलग सा टेस्ट डाल देते हैं यहाँ पर, जैसे फ्लेवर टेस्ट आते हैं, अलग अलग टाइप के टेस्ट आ जाते हैं, मैंगो का या फिर कुछ अलग टाइप का, कुछ ऐसा टेस्ट आ जाता है क्या? क्या यार, कुछ ऐसा ही सिमिलर सी बातें हैं। मतलब ये मेन्थॉल सिगरेट जो ऐसी होती है कि सिगरेट जो फर्स्ट टाइम पी रहा है, किसी को लत लगानी है तो मेन्थॉल सिगरेट लत लगा देती है। तो इस तरीके की एक ऐसी सिगरेट है। खैर, इसको अच्छे से डिस्कस हम करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अभी देखिए, US food and drug administration ने क्या किया है, मेन्थॉल सिगरेट और फ्लेवर्ड सिगार पर बैन लगाने का प्रस्ताव जारी किया है। अभी ये यूएस ने कर दिया है, लेकिन अभी भारत के अंदर नहीं है। तो ये एक आर्टिकल आया है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर, जहां पर बोला गया है कि क्या भारत के अंदर मेन्थॉल सिगरेट के ऊपर अगर हम बैन लगाते हैं तो स्मोकिंग को कंट्रोल या स्मोकिंग को रिड्यूस किया जा सकता है। तो यहां पर अभी भारत के अंदर तो मेन्थॉल सिगरेट के ऊपर बैन नहीं है। ये आर्टिकल आप इंडियन एक्सप्रेस में जाकर पढ़ भी सकते हैं। यहां पर डेट भी मेंशन है 29 अप्रैल। अब बात करें, जैसे कि यहां पर फर्स्ट लाइन लिखी गई है, भारत में अभी इसकी बिक्री यानी सेल्स के ऊपर कोई भी बैन नहीं लगाया गया है। जो बैन लगाने वाला फर्स्ट कंट्री था मेन्थॉल सिगरेट 2012 में, वो ब्राजील था। हाँ, भारत ने इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट के ऊपर प्रतिबंध जरूर लगा रखा है। और आपने ये हुक्का सुना होगा ना, हुक्का बार होते हैं, ये फ्लेवर्ड हुक्का होते हैं, इनके सेवन पर भी प्रतिबंध लगाने के लिए जो अलग अलग राज्यों राज्य हैं उन्होंने अपने अलग अलग नियम फॉलो कर रहे हैं। अब यहां पर जो ये प्रस्ताव जारी किया गया है इसके बारे में थोड़ी सी वो बातें कर लेते हैं। देखिए, इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, जो एम है, प्रतिबंध करना है मेन्थॉल और जो अलग अलग टाइप के जो करेक्टराइज फ्लेवर दिए गए हैं सिगरेट के अंदर, इन सभी चीजों को। साथ ही साथ ये जो फ्लेवर सिगार है इनको भी बैन किया जाएगा। इसके अंदर बैन क्यों किया जा रहा है? यहां पर मानना यह है यूएस का कि ये जो हेल्प करेगा, बैन करना जो है वो हेल्प करेगा जो बच्चों को सिगरेट की लत लगाने से, जो नेक्स्ट जनरेशन जो स्मोकर्स बनेगी वो नहीं बनने देगी अगर हम मेन्थॉल के ऊपर, मेन्थॉल सिगरेट है अगर उसके ऊपर अगर हम बैन लगा लेते हैं। तो यूएस गवर्नमेंट का कहना यह है कि जो मेन्थॉल सिगरेट है वो फर्स्ट स्टेप है, फर्स्ट स्टेप है स्मोकिंग की लत लगाने का। फिर सेकंड स्टेप जो आता है वो सीधा सिगरेट आता है जिसके अंदर कोई फ्लेवर नहीं होता। तो अगर हम फर्स्ट स्टेप तक ही बच्चे को ना पहुंचने देंगे तो वो सेकंड स्टेप तक नहीं जाएगा। खैर ऐसा नहीं हो सकता, अगर कोई अगर ये फ्लेवर्ड सिगरेट ना पिए, सीधा चाहे तो वो सेकंड स्टेप पे भी जा सकता है। तो इसके अंदर कोई पुख्ता सबूत नहीं मिलते हैं। खैर लेकिन ये तो जरूर है कि कहीं ना कहीं ये हेल्प तो जरूर करेगा कि फ्लेवर्ड सिगरेट या फिर जो मेन्थॉल सिगरेट है, अगर इसके ऊपर बैन लगाते हैं तो दूसरे स्टेप तक कम लोग वहां पहुंच पाएंगे। खैर ऐसा क्या है मेन्थॉल सिगरेट में जो लत लगा देता है, इसके ऊपर भी हम आने वाले हैं। तो यहां पर जो ये प्रस्ताव है इसमें कहा गया है कि हेल्थ को ये इंक्रीज करने वाला है, लोगों को हेल्थ के बारे में जागरूक करेगा और जो सिगरेट है, जो स्मोकिंग है, उसके दुष्परिणाम यहाँ पर बताए जाएंगे। और साथ ही साथ इसमें जो प्रस्ताव जारी किया गया है इसमें इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट शामिल नहीं है, केवल सिर्फ और सिर्फ जो फ्लेवर्ड हुक्का है या फ्लेवर्ड सिगार है, जो मेन्थॉल सिगरेट है, वही इसके अंदर शामिल की गई है। अब यहाँ पर कोई पनिशमेंट, कोई पेनल्टी दी गई है। देखिए अगर कोई कंज्यूमर अकेले में अपना पी रहा है, उसने कहीं से परचेज कर रखी है, तो उसके ऊपर कोई भी पेनल्टी नहीं लगाई जाएगी। पेनल्टी जो है वो उसी के ऊपर लगाई जाएगी जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो होलसेलर है, जो इंपोर्टर्स हैं, जो इस तरीके के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर जो बनाते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जो सेल करते हैं, उनके ऊपर पेनल्टी लगेगी। खैर ये प्रतिबंध या फिर जो बैन है वो लगाया क्यों गया है, क्या कारण है? देखिए मेन्थॉल जो है वो जो सिगरेट का जो एक टेस्ट है उसको कहीं ना कहीं उसकी कड़वाहट, उसकी जलन उसको कम कर देता है और ये सुगंध पैदा करता है, इसके अंदर एक टेस्ट ला देता है सिगरेट के अंदर, जिससे क्या है जो एक यंग जनरेशन है जो पहली बार सिगरेट को पी रही है उसको यहां पर अच्छा लगता है, एक बढ़िया प्लीजेंट एक्सपीरियंस उसको मिलता है, उसको जलन नहीं होती, उसको कड़वाहट नहीं लगती, जिसके कारण उसको लगता है कि सिगरेट अच्छी है, सिगरेट पीने से उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, तो उससे आसानी से यह लत लग जाती है। और मेन्थॉल सिगरेट ये क्या करती है, हमारे ब्रेन के अंदर एक निकोटीन होता है जिससे ये इंटरेक्ट करती है, और निकोटीन क्या करता है, एक एडिक्टिव इफेक्ट जारी करता है, यानी एक लत लगा देता है हमारे शरीर के अंदर, और जिससे क्या होता है स्मोकिंग छोड़ना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। तो मेन्थॉल सिगरेट काफी ज्यादा मतलब दुष्परिणाम है हेल्थ के ऊपर मेन्थॉल सिगरेट का। अब यहां पर एक जो यूएस के द्वारा एक वर्ग की भी बात की गई है, इनका कहना है यूएस के अंदर जैसे आपको पता है ब्लैक और व्हाइट, यहाँ पर ये इशू काफी ज्यादा चलता है, सफेद और काले और गोरे का यहाँ पर काफी ज्यादा एक काफी ज्यादा इशू चलता है। तो इन्होंने कहा है कि जो ब्लैक कम्युनिटी है, जो काले जो लोग हैं, उनके अंदर काफी ज्यादा ये मेन्थॉल सिगरेट पी जाती है। 85% जो ब्लैक पीपल हैं वो मेन्थॉल सिगरेट का यूज करते हैं, जबकि व्हाइट पीपल जो है वो 30% मेन्थॉल सिगरेट का यूज करते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर हम बैन लगाते हैं तो इनको काफी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है, ऐसा यूएस के द्वारा कहना है।
अब ये तो हो गया यूएस की बात, भारत पे आते हैं। भारत में तंबाकू को लेकर क्या स्थिति है? तो यहाँ पर जैसे आपने अभी थोड़े टाइम पहले अक्षय कुमार का एक अपोलॉजी सुनी होगी, जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं माफी मांगता हूं कि मैंने विमल इलायची का प्रमोशन कर दिया। एक सेरोगेट उसको कहते हैं, एडवर्टाइजमेंट कहते हैं, जिसमें वो इलायची तो कहीं पर भी नहीं थी, वो विमल नाम को प्रमोट कर रहे थे, उसका एंडोर्समेंट हो रहा था विमल नाम का। तो अगर आप दुकान पे जाके देखते हैं तो आपको विमल मांगेंगे तो आपको विमल इलायची कोई नहीं देगा, विमल तंबाकू जरूर दे देगा वहां पर। तो इस तरीके के हमारे सेलिब्रिटी कहीं ना कहीं एक गलत काम कर रहे हैं, जिसमें लोगों को लत लगा रहे हैं कैंसर की। अब आप जानकर हैरान हो जाएंगे, कैंसर की क्या, तंबाकू की। अब देखिए यहां पर एक रिपोर्ट आई है ग्लोबल यूथ टोबैको सर्वे, जिसके अकॉर्डिंग बात किया गया है कि भारत दुनिया का सेकंड नंबर पे यूजर है इस तंबाकू को यूज करने वाला। भारत में हर साल तंबाकू से तेरह लाख लोगों की बीमार, मतलब तंबाकू के कारण होने वाली बीमारियों से मौत हो रही है, तेरह लाख लोग। अब सोचकर देखिए, इस तरीके के जो सेलिब्रिटीज हैं, चाहे वो अक्षय कुमार हो, चाहे वो अजय देवगन हो, चाहे वो शाहरुख खान हो, जो विमल नाम के जो प्रोडक्ट है उसको एंडोर्समेंट कर रहे हैं, जो तंबाकू को प्रमोट कर रहे हैं, लोगों को यहाँ पर हेल्थ खराब करने की तरफ आकर्षित कर रहे हैं कि जाओ भैया खाओ विमल क्योंकि हमें तो पैसे मिल रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं गलत है। आप खुद समझदार बनिए और इस तरीके की एडवर्टाइजमेंट से बचिए। अब यहां पर देखिए दस लाख मौतें धूम्रपान के कारण होती हैं, दस लाख मौतें, छोटा आंकड़ा नहीं है ये, जबकि दो लाख से अधिक सेकंड हैंड धुएं से होती हैं और उनके संपर्क में आने से होती हैं, और पैंतीस हजार लोग धूम्र रहित तंबाकू, धूम्र रहित तंबाकू कौन सा होता है, जैसे गुटखा हो गया, सीधा तंबाकू खाना हो गया, तो इससे पैंतीस हजार लोग हर साल मर रहे हैं। तो इतनी लोगों की जान जा रही है, बावजूद इसके हमारे देश के अंदर बड़े-बड़े सेलिब्रिटी बड़े ही शान से तंबाकू को प्रमोट कर रहे हैं। अब इनके अलावा बात करें कि भारत के अंदर पंद्रह साल से जो अधिक आयु के जो बच्चे हैं या लोग हैं, सत्ताईस करोड़ लोग, और तेरह से पंद्रह वर्ष के आयु के वर्ग में साढ़े आठ परसेंट जो स्कूल जाने वाले बच्चे हैं वो कहीं ना कहीं तंबाकू का सेवन कर रहे हैं। और इस तंबाकू के सेवन के कारण भारत को एक लाख सत्तर हजार तीन सौ चालीस crore, one lakh seventy seven, one lakh seventy seven thousand three hundred forty crore रुपए का आर्थिक वार्षिक, मतलब आर, वार्षिक आर्थिक भार मतलब होता है, इतना इकोनॉमिक बर्डन होता है भारत को। और तंबाकू का उपयोग कई गैर संचारी रोगों से, मतलब इससे काफी सारी बीमारियां होती हैं, जैसे कैंसर इससे सबसे ज्यादा होने वाला है। सत्ताईस परसेंट, अगर भारत में सौ प्रतिशत कैंसर हो रहे हैं तो सत्ताईस परसेंट कैंसर जो है वो तंबाकू के कारण हो रहा है। और इसके कारण कैंसर हो गया, जो हार्ट प्रॉब्लम हो गई, फेफड़े यानी जो लंग की बीमारी हो गई, इनसे काफी ज्यादा भयानक बीमारियां हो रही हैं।
और भारत में इस तरीके के प्रतिबंध का क्या असर होगा? देखिए, अगर हम इस तरीके का प्रतिबंध लगाते हैं, मैं जी जो मेन्थॉल सिगरेट है, जो फ्लेवर्ड सिगरेट है, अगर इसके ऊपर हम प्रतिबंध लगाते हैं तो लिमिटेड प्रभाव पड़ने वाला है। लिमिटेड क्यों? क्योंकि भारत के अंदर तंबाकू चबाना, क्योंकि इस तरीके के जो सेलिब्रिटी हैं वो विमल को जितना प्रमोट कर रहे हैं या फिर रजनीगंधा को जैसे प्रमोट कर रहे हैं, रजनीगंधा हाथ दुनिया कदमों में, इस तरीके की बकवासबाजी जैसे वो की जाती है। तो आप देखिए, बीड़ी पीना, तंबाकू चबाना, इस तरीके को काफी ज्यादा किया जाता है भारत में। तो सिगरेट पीने वालों की संख्या के मुकाबले 18% जो लोग हैं धुआं रहित तंबाकू खा रहे हैं। तो यहाँ पर ये एक रिपोर्ट है खुद, अंतिम जो लास्ट जो रिपोर्ट आई थी ग्लोबल एडल्ट टोबैको सर्वे, जिसके अनुसार भारत में 15 वर्ष और इससे अधिक आयु के जो 26.7 करोड़ तंबाकू उपयोग उपयोग करते हैं, जिनमें से 18% आबादी जो है वो धुआं रहित तंबाकू, 7% धूम्रपान और 4% दोनों ही यूज कर रही है। जिससे यह पता चलता है कि गुटखा काफी ज्यादा बिक रहा है, जो तंबाकू है वो सीधे तौर पे वो खाया जाता है। अगर आप प्रतिबंध लगाते भी हो तो लिमिटेड असर पड़ेगा। लिमिटेड कहां पर? इस 7% जनसंख्या पर ही शायद असर पड़ सकता है, और वो भी एक फ्लेवर्ड को कम कर रहा है। कोई चाहे तो स्टेप 1 को, जैसे मैंने कहा ना कि एक स्टेप 1 होता है, कोई चाहे तो स्टेप 1 को भी स्किप करके स्टेप 2 पे जा सकते हैं। भाई सिगरेट पीने वाले को तंबाकू का एक जिसका होता है ना कि एक्सपीरियंस लेना है उसको तंबाकू का, उसको तंबाकू का नशा ही हो जाता है, तो वो तो क्यों फ्लेवर लेगा, वो तो तंबाकू ही खाएगा सीधा का। अब धूम्रपान करने वालों में भी इस तरीके के कदम का असर केवल उन युवाओं या फिर उन युवतियों पर, महिलाओं पर पड़ेगा जिन्होंने अभी अभी धूम्रपान शुरू किया ही है, जो मेंथोल सिगरेट पी रहे हैं। और अगर हम बैन भी लगाते हैं तो इससे काफी सारी समस्याएं भी हो रही हैं। ऐसा नहीं कि हम बैन नहीं लगाएंगे, बैन लगाने से जैसे यहाँ पर तस्करी बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखते हैं गुजरात जहां पर शराब बैन है, बिहार जिसके अंदर शराब बैन है, बावजूद इसके वहां पर इलीगल शराब बिक रही है। और वहां पर जैसे कि कह रहे हैं कि इलीगल के कारण लोगों की वहां पर हेल्थ भी तो खराब हो ही रही है, तस्करी को बढ़ावा मिलता है वहां पर। और वर्तमान में विभिन्न फ्लेवर्स की उपलब्धता पिछले काफी टाइम से बढ़ भी रही है, घटने के बजाय यहाँ पर बढ़ रही है। अब भारत में कौन कौन से काम किए हैं तंबाकू छुड़वाने के लिए, इससे संबंधित देखिए, भारत जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन framework convention on tobacco control, Bharat ने विश्व स्वास्थ्य संगठन framework convention on tobacco control के तहत तंबाकू नियंत्रण प्रावधानों को अपनाया है। WHO के जो प्रावधान है उनको अपना रखा है भारत ने। और भारत ने cigarette and other tobacco product act 2003, ये ये एक नियम है हमारे देश के अंदर। इसने क्या किया है, इसने 1975 के सिगरेट अधिनियम को बदल दिया, जहां पर क्या हुआ, बड़े पैमाने पर वैधानिक चेतावनियां तक सीमित सिगरेट धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। सिगरेट पैक पर पैक और विज्ञापनों पर प्रदर्शित किया जाता है। जैसे आप एक सिगरेट की एक डब्बी देखते हैं तो उसके ऊपर 85 परसेंट तक 85 परसेंट तक एक इमेज लगाई जाती है जिसमें दिखाया जाता है कि कितनी भयानक वो तस्वीर होती है। और यहाँ पर भारत के अंदर वो चीजें लगाई जाती है, यूएस के अंदर अभी भी वो चीजें नहीं है, मतलब कम है, लेकिन 85 परसेंट आप देखिए वो एक सिगरेट की जो डब्बी होती है उसके 85 परसेंट हिस्से के ऊपर तो वो इमेज आ जाती है। ये नियम बनाया हुआ है। 2003 के अधिनियम के अधिनियम में सिगार, बीड़ी, चेरोट, पाइप, तंबाकू, हुक्का, चबाने वाले जो तंबाकू हैं, पान मसाला, गुटखा, ये सब शामिल किए गए हैं, इनके ऊपर बैन है। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट निषेध अध्यादेश 2019 की घोषणा। भारत ने 2019 में जो ई सिगरेट है उसके प्रोडक्शन, उसके manufacture, import, export, transport, sale, distribution, storage, advertisement, इन सब के ऊपर बैन लगा रखा है। इसके अलावा national tobacco quit line services हमारे देश में लागू शुरू की गई है, जिससे क्या है, तंबाकू क्विट लाइन सर्विसेज में तंबाकू का उपयोग बंद करने के लिए एक टेलीफोनिक आधिकारिक जानकारी, सलाह, समर्थन और रेफरल सेवा प्रदान करने के एकमात्र उद्देश्य के साथ कई तंबाकू उपयोगकर्ताओं तक पहुंचने की एक क्षमता है। काफी सारे लोग छोड़ना चाहते हैं और ये हेल्प करती है हेल्पलाइन। एक है हमारे देश में एम सेसेशन कार्यक्रम, ये एक डिजिटल मतलब कि एक ऐप है, मोबाइल ऐप है, जहां पर 2016 में सरकार ने डिजिटल इंडिया पहल के हिस्से के रूप में इसे टेक्स्ट मैसेज का उपयोग कर एम सेसेशन कार्यक्रम शुरू किया था। इसके अलावा आगे की राह क्या हो सकती है? अब यहाँ कहा गया कि काफी सारी जो पॉलिसी हैं उनके अंदर इंटरवेंशन की जरूरत है, उनके अंदर संशोधन की जरूरत है। देखिए, तंबाकू नियंत्रण उपायों के संदर्भ में जो गरीबों को अलग अलग लक्षित करते हैं, विज्ञापनों पर प्रतिबंध यानी एडवर्टाइजमेंट पर प्रतिबंध लगाएं, तंबाकू की कीमत बढ़ा दो, कार्यस्थल में हस्तक्षेप करो, मुफ्त तंबाकू नियंत्रण सहायता, टेलीफोनिक हेल्पलाइन को शामिल किया जाए। इससे क्या होगा, जो लोग तंबाकू खाना जो खाते हैं उनको छोड़ना चाहते हैं तो उनको हेल्प मिलेगी, सिगरेट छोड़ना चाहते हैं तो उनको हेल्प मिलेगी। और यहाँ पर काफी सारी जो पॉलिसीज हैं उनके अंदर रिफॉर्मेशन की जरूरत है। बड़े पैमाने पर काफी सारे जो हेल्थ कार्यक्रम है उनको चलाया जाना चाहिए, लोगों को अवेयर करवाया जाना चाहिए इसके लिए। तो यहाँ पर ये सब चीजें करने की जरूरत है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये चीजें समझ में आ गई होंगी और आप भी खुद जागरूक बनिए। जितनी भी जो भारत के अंदर सेलिब्रिटीज हैं जो इस तरीके के घटिया प्रोडक्ट को प्रमोट कर रही हैं, आपको खुद सावधान रहना होगा। वो सब पैसों के लिए कर रहे हैं, उनको पैसों के अलावा कुछ नहीं दिखता। वो लोगों के हेल्थ से बढ़कर उनके लिए पैसे हैं। तो आप समझिए कि आपको किनको फॉलो करना है और साथ ही साथ अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। और सबसे अच्छा होगा कि आप किसी ऐसे व्यक्ति को सिगरेट पीने से रोकिए और उनको समझाइए। ये काफी ज्यादा एक अच्छा अचीवमेंट होगा बजाय कि आप किसी को प्रमोट कर रहे हैं। काफी सारे लोग सिगरेट पीने को बड़ा ही अपने आप को ड्यूड समझते हैं कि हम सिगरेट पियेंगे तो पता नहीं क्या ही हो जाएंगे, तो ये सब चीज़ें नहीं करनी है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो लेक्चर है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो लाया है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। शेयर कर दीजिए चैनल को एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you.